नर हो न निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो, जग में रहकर निज नाम करो। यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो, समझो जिसमें यह व्यर्थ न हो, कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो न निराश करो मन को। ऐसा ही कुछ जज्बा लिए हुए हैं Vishwabandhu Gupta जी, जिन्होंने भ्रष्टाचार के खिलाफ मुहिम में सत्ता के केंद्र पर हमला बोला है। कुछ इसी बेबाकी पर चर्चा करते हैं Vishwabandhu Gupta जी से। आपका बहुत बहुत स्वागत है। Vishwabandhu Gupta जी से हमारा पहला सवाल है, आपने भ्रष्टाचार के खिलाफ जो मुहिम छेड़ी है उस पर राजनीतिक नेताओं को भी अपने शिकंजे में ले लिया है। क्या मामला था कांग्रेस का? जो
पिछले दो साल से मुझे लगातार ये बार बार खबरें मिल रही थी कि भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा बढ़ गया और कौन कौन लोग कर रहे हैं। समस्या ये पैदा हो जाती है कि आप किसी भी नेता के खिलाफ तभी बोल सकते हैं जब आपके पास सबूत हों, क्योंकि कोई नेता के खिलाफ मैं नहीं बोल सकता जब तक मेरे पास उसको बैक करने के लिए डॉक्यूमेंट्स ना हो। तो क्योंकि मैं कानून का आदमी हूँ, कमिश्नर रहा हूँ, तो मुझे हर चीज़ का मालूम है। तो हमें समय लगा और जब हमने देखा और जब काफ़ी हमने रिसर्च किया तो इतने भ्रष्टाचार के डॉक्यूमेंट्स हमको मिले और फिर मैं खुद तंग आ गया था। इसलिए तंग आ गया था कि ये सरकार इंटरेस्टेड ही नहीं थी किसी चीज़ में, भ्रष्टाचार दूर करने के अंदर किसी चीज़ में। कॉमनवेल्थ गेम्स का हो, चाहे टू जी स्कैम हो, चाहे इनके एसेट्स की बात भी जहाँ तक है, अभी तक इन्होंने एसेट्स डिस्क्लोज नहीं किए हैं कई मिनिस्टर्स ने। मायावती के केस पे ले लीजिए, और पार्टीज़ के ले लीजिए। एक ये हो गया है कि साहब भ्रष्टाचार के ऊपर हम कोई भी पार्टी जो है वो दूसरी पार्टी को कन्फ्रंट करने को तैयार नहीं है। आज भी आप देख लीजिए, आप जो लीडर ऑफ the Lok Sabha हैं बीजेपी की, सीवीसी के मामले में मनमोहन सिंह जी ने इतनी धृष्टता दिखाई, जिसको मैं बोलता हूं, उनको पता था ये भ्रष्ट आदमी है, टिके रहे। सुप्रीम कोर्ट बोल रही है कि आप इनको बदल दीजिए, नहीं तैयार नहीं। सो, कोई मनमोहन सिंह को ऊपर कोई दबाव है ना कहीं से। और जब उसको हटना पड़ा तो सबसे पहले वो क्लीन चिट दे रही हैं उनको बीजेपी की लोकसभा की नेता कि मुझे मनमोहन सिंह से कोई शिकायत नहीं है। अरे पूरे मुल्क का आपने इतना टाइम खर्च दिया, पूरे एक आप ये क्या आप ये आप एक दूसरे से आप मिले हुए हैं। अब आप देखिए उनके एक बड़े सीनियर नेता हैं बीजेपी के, आडवाणी जी, सुन लीजिए, बड़े तो सारे ये उम्र में पता नहीं कोई और ना समझ ले, वो कह रहे हैं बैठ के कि साहब सोनिया गांधी की फैमिली का किसी के अकाउंट नहीं है स्विट्जरलैंड का। अरे अडवाणी जी, आपके पास कोई टेलीफोन डायरेक्टरी दी है क्या सारे स्विट्जरलैंड के बैंक ने, जो आपने देख लिए सारे नाम और सोनिया गांधी का नहीं निकला और आपने माफी भी मांग ली? मुझे आप बताइए, वो नाम ना मेरे पास है, ना भारत सरकार के पास है, ना किसी के पास है, तो आपने माफी काहे को मांग ली? कल तक तो आप उसको मुद्दा बनाए हुए थे स्विट्जरलैंड अकाउंट का कि हम ये नहीं करने देंगे, फिर आपने ऐसे ऐसे आप हाथ करके आप बोल रहे हैं मैं माफी मांग रहा हूं।
अरे क्या इसलिए आप माफ़ी मांग रहे हैं कि आपके किसी रिश्तेदार का अकाउंट पकड़ा गया स्विट्जरलैंड में? और अगर अडवाणी जी इस चीज़ को चैलेंज करते हैं तो हम उसको प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसका नाम भी बता देंगे।
Vishwabandhu Gupta जी ने बड़ा खुलासा किया है कि आडवाणी जी के करीबी का भी स्विस बैंक में खाता है। ये पहली बार खुलासा किया है Vishwabandhu Gupta जी ने। Vishwabandhu Gupta जी से हम आग्रह करते हैं कि उन नामों का उन नामों पे भी चर्चा करें जिन पे हसन अली को लेकर उंगली उठे थे।
बिल्कुल। जो चीज़ें आ चुकी है बाहर, कम से कम पाँच, तीन चीफ मिनिस्टर्स के महाराष्ट्र के अकाउंट्स निकल चुके हैं उसके बाद। शरद पवार का पैसा रखता था वो, विलासराव देशमुख का रखता था, आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर विजय, जिनकी विजय भास्कर रेड्डी जिनकी मौत हो गई है, उनका रखता था। अहमद पटेल पता नहीं किसके अकाउंट के लिए जाते थे उसके पास, मुझे नहीं, उसका ये मुझे समझ में नहीं आ रहा, उनका था या किसी और का देखते थे उसका जा रहे थे। उसके बाद आपके आदर्श फ्लैट में जितने ऑफिसर्स हैं उनमें से दो तीन का निकला। अभी एक और स्टेटमेंट आया है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का, हसन अली और काशीनाथ तपूरिया, वो जो उसका मेन एसो, एसोसिएट है हसन अली का, ये यूपी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो आई मायावती का प्रिंसिपल सेक्रेटरी है, वो तीनों एक प्राइवेट जहाज़ में गए 2009 के अंदर और यूबीएस सिंगापुर में उन्होंने पैसा जमा कराया। अब मुझे, मैं उसको जानता हूँ आईएएस ऑफिसर को, उसके पास तो इतना बड़ा पैसा हो नहीं सकता कि वो यूबीएस जाए। अब वो मामला पता नहीं क्या क्या तूल पकड़ेगा। सवाल ये है, ये अदालत सरकार के ऑफिसर्स बोल रहे हैं एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के कि हमारे ऊपर इतना ज़बरदस्त प्रेशर आया फाइनेंस मिनिस्ट्री से कि साहब किसी भी तरह से हसन अली को बेल मिलनी चाहिए। मैं ये पूछ रहा हूँ बार बार कि उन एनफोर्समेंट डायरेक्टर्स के ऊपर कौन आदमी प्रेशर डाल रहा था, फाइनेंस मिनिस्ट्री में कौन डाल रहा था? और जो एनफोर्समेंट डायरेक्टर वो जो सीनियरिटी के हैं, वो जब तक फाइनेंस मिनिस्ट्री के बिल्कुल टॉप लेवल से वो दबाव नहीं आ रहा तब तक वो हो ही नहीं सकता था।
तो आप चिदम्बरम जी की बात कर रहे हैं।
नहीं नहीं, हम इस, इसी सरकार की बात कर रहे हैं। चिदम्बरम वाला ने तो आठ इटालियन बैंक लेकर आया वो, और चार स्विट्जरलैंड के लेके आया और एक नेपाल का लेके आया। चिदम्बरम का अपना इतिहास है क्राइम्स का। मैं तो प्रणब की बात कर रहा हूं, मैं तो हसन अली की फिर बाद में जब सुप्रीम कोर्ट ने गिरफ्तारी की, आज उसको छोड़ने को तैयार नहीं है। आप इस इस सरकार की ये देखिए, इन सरकारों की मंत्रियों का ये हाल देखिए, इतने भ्रष्टाचार में ना तो ये खुद इन्वॉल्व हैं और इतना एक रैकेट चल रहा है पूरा का पूरा इस देश के अंदर कि आप इस देश की ब्यूरोक्रेसी को काम नहीं करने दे रहे हैं। वो क्यों आप, आपके दबाव में आता है, आप उसका ट्रांसफर कर देंगे उसको किसी। हमारे साथ क्या होता था, हम क्यों इसमें अब इस खोलने पर, जब भी हमने किसी बड़े आदमी को पकड़ा और हमने कहा हम आपकी बात नहीं मानेंगे, तुरंत ही उसके अगले दिन ट्रांसफर ऑर्डर हाथ में हमारे, आप चले जाइए किसी ऐसी जगह पे भेज देंगे, आपके बच्चे यहाँ स्कूल में पढ़ रहे हैं, हम तो चले भी जाएं, हमारी बीवी यहाँ काम कर रही है, हम कहाँ चले जाएं।
तो ये जो पूरा इन, इन्होंने एक पूरे गुंडागर्दी का एक पूरा बना हुआ है। और आपको बता दें, इसमें बीजेपी भी अछूत नहीं है। हम बीजेपी के चार पांच भ्रष्ट नेताओं को जानते हैं, हमने बोला भी है उनको कि आप इनको पार्टी से निकाल दीजिए। एक भ्रष्ट नेता ने तो दिल्ली का पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग होटल जो है 2001 में एक ऐसी कंपनी को बेचा, बिगर टेंडर मंगाए। उसी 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 इल्जाम के ऊपर आज राजा बंद है कि टेंडर नहीं मंगाया। यही है ना, अरुण शौरी ने चार प्रॉपर्टियां बेची बिगर टेंडर के 2001 में, और एक ऐसी निकली है जिसका दाऊद की प्रॉपर्टी निकली है बाद, दाऊद की कंपनी निकली है वो बाद में। अब वो बिक के फिर उसने उसको सिंगापुर की कंपनी को बेचा, उसने अपने आप को बैंकरप्ट डिक्लेयर कर दिया। अब बाद में पता लगा मुझे, मैं तो होटल गया नहीं, वो किसी और कंपनी ने खरीद रखा है। अब उस जिस कंपनी ने, जिस आदमी ने खरीदा है, वो मैंने सुना है वो हमारी जो रूलिंग पार्टी की जो परिवार है उसका एक सदस्य है। अब ये मामले सारे बाहर आएंगे और उसमें ये सरकार सुरकुर के सारी ये तो गिर गिर आ जाएगी। ये सरकार आज से मेरा अपना अनुमान है छह आठ दस महीने में इतने स्कैम्स हो चुके हैं कि किसी को गिराने की जरूरत नहीं है। मुश्किल हमारे आगे ये पड़ी है, अगर बीजेपी आती है इनकी जगह जिसमें कुछ लोग इतने भ्रष्ट हैं, तो इसको गिराने का फायदा क्या? मैं अगर दस भ्रष्टों की सरकार को हटा के पांच भ्रष्टों की सरकार ला रहा हूं तो मेरे जैसा आदमी तो बेवकूफ है। अब मेरी समस्या देखिए ना, मेरी समस्या सरकार को गिराने की नहीं है, ये तो अपने कर्मों से गिर चुकी है। मुझे तो प्रॉब्लम ये आ रही है इसका फायदा कौन उठाएगा।
जनता का पूरा समर्थन आपको मिल रहा है, आपके साथ जनता का एक एक आदमी है जो आपकी इस मुहिम में पूरा साथ दे रहा है। हमें जानना चाहते हैं जनता किस तरीके से अपने आप को पेश करे इस पूरे मुहिम में आपके।
मैं इतना ज़्यादा आपको बताऊं प्रसन्न हूं जनता से। आप देखिए जंतर मंतर पे मैं जाता था, यंग यंग लड़के इतने वेल बिहेव्ड, इतने सिंसियर। हम लोग फेल हो रहे हैं, जो हमारे लीडर्स जो हैं, हमारा चैलेंज है। क्योंकि देखिए जन लोकपाल बिल पास होने से अकेले से भ्रष्टाचार नहीं, सिर्फ दस परसेंट भ्रष्टाचार जाएगा। हमने अभी पूरा एक बाबा रामदेव से भी टच में हूं मैं, अन्ना हजारे जी से भी हूं। इलेक्टोरल रिफॉर्म्स ला रहे हैं हम, ऐसा इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का बिल ला रहे हैं पार्लियामेंट के लिए कि अगर वो पास हो गया तो कोई अमीर आदमी का कोई पैसा काम नहीं करेगा चुनाव में, ना क्रिमिनल उसके पास आ सकता है। वो काफी लंबा चौड़ा है, वो अगले हफ्ते, इसके इस हफ्ते के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, वो मैं आपको भिजवा दूंगा और उसमें ये संभव हो जाएगा।
चुनाव सुधार के लिए आपके मुख्य बिंदु क्या होंगे?
देखिए मुख्यमंत्री एक तो ये है कि हम सारा चुनाव का कैंपेन पीरियड एक हफ्ते का कर रहे हैं सिर्फ, नंबर एक। चुनाव से एक महीना पहले से ना तो कैंडिडेट और ना कैंडिडेट की पार्टी कोई कैंपेन कर सकती है। आप मतलब कैंपेन कर सकते हैं, आप झंडा नहीं लगा पाएंगे, आप बैनर नहीं लगा पाएंगे, आप कोई और टीवी में एडवर्टाइजिंग नहीं कर पाएंगे, आप अखबार में एडवर्टाइजिंग नहीं कर पाएंगे।
आप एक महीने से पहले जो रेगुलर करते हैं वो करते रहिए, लेकिन चुनाव से एक महीने पहले बंद हो जाएगा। लोकसभा की हम पूरी सीटें दुगनी करने जा रहे हैं, 542 से दस और सारी एमएलए की डबल हो रही हैं। तो अगर जो आदमी जो जिसको लड़ना है उसका आधा क्षेत्र कम हो गया ना, आज एक लोगों की भी समस्या एमपी सुनता नहीं है। तीसरा हम ये करने जा रहे हैं कि हिंदुस्तान में चार करोड़ इनकम टैक्स पेयर्स हैं। हम और देशों की तरह उनका जो इनकम टैक्स पे कर रहे हैं, पहला दो सौ रुपया जो टैक्स का है वो इलेक्शन कमीशन के पास चला जाएगा, हमारे पास आठ सौ करोड़ आ जाएगा और पांच साल में ये संख्या चार हजार करोड़ हो जाती है। उससे हम क्या करेंगे, जितने भी कैंडिडेट्स हैं वहां के, वो बार बार वहां के कम्युनिटी सेंटर्स में एक डिबेट करेंगे, आपस में बात करेंगे, एक ही प्लेटफॉर्म पे करेंगे और उसको हम टेलीकास्ट करने की परमिशन दे देंगे, क्योंकि वो जानी चाहिए जितने लोगों पर, रेडियो पे या टेलीविजन पे। उसके साथ साथ हम ये कर रहे हैं कि जो हमारा लॉ है वो सिर्फ कैंडिडेट्स पे ही अप्लाई नहीं करेगा, वो ऑफिस बेरर्स पे भी अप्लाई करेगा। और हर आदमी को जो किसी पार्टी का ऑफिस बेरर बनना चाहता है या इलेक्शन लड़ना चाहता है, हर छह महीने में एक रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी, डिक्लेरेशन कि मेरे ऊपर क्या कोई सरकार का ड्यू बाकी नहीं है, मैंने कोई सरकार की या किसी की प्रॉपर्टी नहीं हथियार रखी है, कोई उसमें कंप्लेंट नहीं है, मेरे ऊपर कोई क्रिमिनल केस या चल रहा है तो कौन से क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं, कब रजिस्टर हुए थे, मेरा आज तक जो है मेरी आ, मैं मैंने जो भी कुछ है उसके बारे में। और हर छह महीने में आपको वो आपको कंप्यूटर के ऊपर आपको ग्रीन या एक हफ्ते का टाइम लेगा, ग्रीन एम्बर का मतलब है अंडर इन्वेस्टिगेशन, ग्रीन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर किसी भी आदमी के खिलाफ रेड लगा हुआ है तो वो आदमी ना तो किसी, चाहे बीजेपी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे जनता दल हो, चाहे जेडीयू हो, वो लोग ऑफिस बेरर भी नहीं बन पाएंगे। इलेक्शन की तो आप बात छोड़िए, they stand disqualified. हम भ्रष्ट आदमी को और पैसे वाले आदमियों को ऑफिस बेरर तक नहीं बनने देंगे किसी पार्टी का। इलेक्शन कमीशन को हम कर रहे हैं कि वो पंचायत के चुनाव भी सेंट्रल इलेक्शन कमीशन कराएगा। हम लोकपाल को ब्लॉक लेवल तक ला रहे हैं, स्टेट लेवल तक ही नहीं ला रहे हैं। उस पर हमारे जस्टिस हेगड़े साहब से हमारे थोड़े डिफरेंसेस हैं। हम बोल रहे हैं कि स्टेट स्टेट में भी आएगा जन लोकपाल, और स्टेट स्टेट में नहीं आएगा, हर डिस्ट्रिक्ट में आएगा जन लोकपाल। जो गांव में जो आज आप नरेगा में देखिए भ्रष्टाचार हो रहा है, उसको कौन रोकेगा? आप और हम तो बड़े खुश हैं कांग्रेस वाले। अब क्या हो रहा है यहाँ पे, जो एक तरह से नरेगा का जो है, कई जगह से तो खबरें आ रही हैं कि अच्छा काम हो रहा है, मुझे सत्य नहीं मालूम, हो रहा होगा कई जगह अच्छा काम, कई जगह से काम आ रहा है कि साहब काम नहीं हो रहा नरेगा का। तो वहां पे अगर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अगर एक इंडिपेंडेंट बैठा हुआ है आदमी वहां पर, क्यों नहीं हो? क्योंकि जब तक गांव के अंदर पैसा नहीं लगेगा या जो नहीं होगा तो ये भ्रष्टाचार नहीं जाएगा। उसके साथ हम जुडिशियल रिफॉर्म्स ला रहे हैं। इसके बाद हम ये कर रहे हैं कि कोर्टें तीन शिफ्ट चलेंगी कोर्टों की, चौबीस घंटे चलेंगी। सिविल केसेस ट्रायल तीन कोर्ट्स में लगातार चलेगी और डिजिटली चलेगी। आप जो आपको केस फैसला करना है, सिविल केसेस के लिए हम 180 डेज़ की अपर लिमिट फिक्स कर रहे हैं मैक्सिमम, और क्रिमिनल केसेस की हम उसकी भी हम छह महीने में याद फिट कर रहे हैं। अगर कोई बहुत कॉम्प्लिकेटेड है वो इन्फॉर्म करेगा कोर्ट को। आप अपनी टेस्टिमनी, आप क्यों जाते हैं कोर्ट के अंदर? आपको जो अपना जवाबनामा फाइल करना आप इलेक्ट्रॉनिकली फाइल करिए। आपको अपनी गवाही देनी है आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से लीजिए। जज चाहिए हमको, मेरे पास पूरी लॉ कमीशन की रिपोर्ट है, उन्होंने कहा चार गुने जज जज जो है जज कम है। अगर सौ, अगर एक लाख जज चाहिए हिंदुस्तान में तो पच्चीस हजार है। हम बोल रहे हैं उनको छह गुना करिए। एलएलबी ग्रेजुएट्स की कमी नहीं है। हो सकता है कोई जज आप कहें कि इतने स्टैंडर्ड का नहीं है, मैं कहता हूं इतने स्टैंडर्ड का जज ना होना ज्यादा अच्छा है बनिस्बत की जज का ना होना। जब डिले होता है कोई भी जस्टिस तो आप ये समझिए कि कितना आदमी को कितनी मानसिक पीड़ा होती है, कितना नुकसान होता है।
हम आशा करते हैं आपकी ये कोशिशें रंग लाएंगी, आपकी इस मुहिम को पूरा बल मिलेगा, आम जनता का भी, सरकार की भी, सरकार का भी समर्थन आपको मिलेगा और ये कोशिशें ईमानदारी के लिए जरूर रंग लाएंगी। हम ये बस जानना चाह रहे हैं, भ्रष्टाचार के इस पचड़े में औद्योगिक घरानों का कितना असर रहता है?
बहुत बड़ा रोल है। हम आपको बोलते हैं, आपको एक बड़ी चीज हम बता रहे हैं, मैं कमिश्नर रहा हूं, स्टॉक मार्केट पे जितनी भी पब्लिक लिमिटेड कंपनियां हैं, तीस परसेंट कंपनियों के पास कोई अकाउंट नहीं है। उसमें बड़ी बड़ी कंपनियां, हम नाम नहीं लेना चाहते। क्या होता है, क्वार्टरली रिजल्ट जो दिखाए जाते हैं, आप सत्यम का एग्जांपल ले लीजिए ना, हम उससे आपको प्रूव कर देते हैं। राजू ने सत्यम का छह बिलियन डॉलर निकाला और रियल एस्टेट में इन्वेस्ट किया। छह बिलियन का मतलब ये हो गया तीस हजार करोड़ निकाला उस आदमी ने। उसके स्कैम हो चुका था, उसकी आप क्वार्टरली स्टेटमेंट उठा लीजिए सत्यम की, वो प्रॉफिट दी जा दिए जा रही है। ये क्या करते हैं, स्टॉक मार्केट से पैसा उठाने के लिए, शेयर वैल्यू बने रहने के लिए हर क्वार्टर के अंदर बोगस स्टेटमेंट डाल देते हैं। और आदमी इतना प्रसन्न होता है, जैसे वो होता है, जैसे कई कंपनियां ऐसी हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, बड़ी बड़ी, उनके माँ बाप ये कह गए उनको कि इतना भैया इतना परसेंट डिविडेंड जरूर दे देना, तो हमेशा तुम्हारे लिए स्टॉक मार्केट बनी रहेगी, चाहे घर में खाने के पैसे ना हो, कंपनी फेल हो गई हो। मैं बोल रहा हूं तीस परसेंट कंपनियां इस समय उनके पास अकाउंट नहीं है और उसके लिए सेबी जिम्मेदार है। सेबी को जेल होनी चाहिए, सेबी के ऑफिशियल्स को लिस्ट करने से पहले। एक कंपनी एक यूपी के नेता की है, उसके ऊपर मुकदमा चल रहा है इस समय। वो कंपनी में वहां पे वो लिस्ट भी हो चुकी है, शेयर भी चल रहा है। आपको मैं चलो एक और बता देता हूं, सुन लो आप।
नाम बताएंगे?
एनर्जी डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन है अमर सिंह की, हमारे दोस्त हैं, हमको जानते हैं, फोन करते हैं, हम बता देते हैं।